साथियों नमस्कार, मैं Onkar Goswami आपका इस चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम पढ़ रहे थे hindi sahitya ka sankshipt itihas सीरीज के अंतर्गत गत एपिसोड में नाथ साहित्य को। आज हम पढ़ने वाले हैं रासो साहित्य को। इसमें हम जानेंगे कि रासो से क्या अभिप्राय है और रासो शब्द पर विभिन्न इतिहास साहित्यकारों का मत क्या रहा है और कौन-कौन सी प्रसिद्ध रचनाएं हैं और उनकी विशेषताओं पर प्रकाश डालेंगे इस आज के वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले निवेदन है आपसे कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें। आदिकाल में रासो ग्रंथ पर्याप्त मात्रा में मिलते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि हिंदी के प्रारंभिक काल में निरंतर एवं निर्बाध रूप से रासो लिखे गए। रासो शब्द की व्युत्पत्ति के संबंध में विभिन्न विद्वानों के मत प्रचलित है। <clears throat> फ्रांसीसी इतिहासकार गार्सा द तासी ने रासो शब्द की व्युत्पत्ति राजसूय शब्द से मानी है। ये राजसूय शब्द रासो शब्द की उत्पत्ति मानने वाले हैं। गार्सा द तासी किस शब्द से? राजसूय शब्द से मानने वाले हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल रासो शब्द की व्युत्पत्ति है वो रसायन शब्द से मानते हैं, यह उससे भी महत्वपूर्ण है। शुक्ल के अनुसार बीसल देव रासो में रसायन शब्द बार बार आया है। तो शुक्ल जी ने इसका आधार दिया है कि हम रासो शब्द की व्युत्पत्ति रसायन से क्यों माने, और उसका कारण है बीसल देव रासो में इस शब्द की पुनरावृत्ति हुई है, यह शब्द बार बार आया है, इसलिए शुक्ल जी का मानना है कि रासो शब्द की व्युत्पत्ति रसायन शब्द से हुई है। नरोत्तम स्वामी ने रसिक शब्द से रसिक शब्द से मानी है नरोत्तम स्वामी ने, तथा आचार्य चंद्रवली पांडे एवं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने संस्कृत के रासक शब्द से रासो की व्युत्पत्ति मानी है। ये विद्वानों के विभिन्न अलग-अलग मत हैं और इसी के संबंध में परीक्षाओं में पूछा जाता है, मिलान करने के लिए दिया जाता है नेट जैसी परीक्षाओं में कि कौन से मत के प्रवर्तक कौन रहे हैं, या कहें कि रासो शब्द की व्युत्पत्ति के संबंध में जो संबंधित मत है उनका सही युग्म कौन सा है या सही युग्म कौन सा नहीं है। ऐसी जानकारी नेट जैसी परीक्षाओं में, फर्स्ट ग्रेड जैसी परीक्षाओं में पूछी जाती है। तो ये सारे जो मत है वो हमें स्मरण होने चाहिए, याद होने चाहिए। द्विवेदी जी ने कहा रासक वस्तुतः एक विशेष प्रकार का खेल या मनोरंजन है। रास में भी वही भाव है। वास्तव में रासो राजस्थानी भाषा डिंगल में राजा राज्याश्रय कवियों, विशेष रूप से चारण जाति के कवियों द्वारा युद्धों का चित्रण, वीरता के यशोगान को अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से धारा प्रवाह ओज ओजस्वी भाषा शैली में लिखा गया काव्य है। आचार्य शुक्ल ने रासो ग्रंथों के आधार पर ही hindi sahitya के प्रथम काल का नामकरण वीर गाथा काल के रूप में किया है। ये हम जानकारी पहले नामकरण में पढ़ चुके हैं। और रासो ग्रंथ को आधार मानते हुए शुक्ल जी ने जो ग्रंथ बारह थे ग्रंथ, उसमें भी रासो ग्रंथों की बाहुल्यता थी और यही कारण रहा है कि उन ग्रंथों को ध्यान रखते हुए उन्होंने जो प्रारंभिक काल या कहें कि hindi sahitya के प्रथम काल का नाम है वह वीर गाथा काल रखा था। इससे पहले एक प्रश्न था यहाँ पर, द्विवेदी जी ने कहा है, ये जो मत है द्विवेदी जी का कि रासक वस्तुतः एक विशेष प्रकार का खेल या मनोरंजन है, रास में भी वही भाव है। यह पंक्ति भी हमें स्मरण रखनी है और यह पंक्ति भी कई बार पूछी जा सकती है कि यह मत है या यह पंक्ति है किसने कही है। और राजस्थानी भाषा में डिंगल, जो चारण जिस भाषा का प्रयोग करते थे चारण जाति, वो भाषा थी राजस्थानी की डिंगल भाषा। तो यह भी हमें शब्द स्मरण रखना है। और रासो ग्रंथों में जो राजस्थानी भाषा में डिंगल के रूप में लिखी जाती थी पुस्तकें, उनमें युद्धों का चित्रण, वीरता के यशोगान को अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से लिखा जाता था और ओजस्वी भाषा शैली में लिखा जाता था। यह डिंगल भाषा के इन रासो ग्रंथों की विशेषता है। आचार्य शुक्ल ने रासो ग्रंथों के आधार पर ही hindi sahitya के प्रथम काल का नामकरण वीर गाथा काल के रूप में किया। वीर गाथा काल में प्राप्त रासो कृतियां khumanraso, हम्मीर रासो, बीसलदेव रासो, parmalraso, Prithviraj raso और विजयपाल रासो है। अब हम पढ़ते हैं khumanraso के बारे में। इस कृति के बारे में कौन थे इसके रचनाकार, कब रची गई और क्या है इसकी विशेषताएं। तो आदिकाल की इस रचना का समय नवीं शताब्दी है, यानी कि समय तय नहीं है, शताब्दी के रूप में यहाँ पर तय किया गया है कि नवीं शताब्दी में इसकी रचना की गई है। इसे चित्तौड़ नरेश खुमाण के समकालीन कवि दलपति विजय द्वारा रचित माना जाता है। तो रचनाकार दलपति विजय और उसके आश्रयदाता या कहें कि उस समय चित्तौड़ में जो नरेश थे वो खुमाण थे। तो इन दोनों पर ही प्रश्न बनते हैं कि किसके समय में लिखी गई, खुमाण के समय में लिखी गई और कौन है इसके रचनाकार। किंतु कुछ विद्वान इसे सत्रहवीं शताब्दी की रचना मानते हैं। इसमें सत्रहवीं शताब्दी के राजा राज सिंह का भी वर्णन है। लेकिन 1870 से 1890 के समय बगदाद के धर्मगुरु यानी कि खलीफा अल मामू के द्वारा चित्तौड़ पर किए गए आक्रमण का भी वर्णन है। इससे ऐसा प्रतीत, ऐसा लगता है कि नवीं शताब्दी के बाद प्रक्षिप्त अंश बाद में जोड़े गए हैं। इसमें खुमान द्वारा खलीफा को परास्त करने का वर्णन है। तो यहाँ पर खुमान के द्वारा खलीफा को परास्त, परास्त करने का वर्णन है और साथ में तर्क दिया है कि जो सत्रहवीं शताब्दी का वर्णन है राजसिंह के समय का, वह वर्णन है वह बाद में लिखा गया है। वीर रस के साथ साथ श्रृंगार की धारा भी बही है। तो इसमें वीर रस और श्रृंगार रस दोनों का ही प्रयोग हुआ है इस कृति में। इसकी भाषा भी डिंगल है, डिंगल है राजस्थानी के अंतर्गत जो चारण इत्यादि लिखते हैं, डिंगल भाषा है। और उसका एक यहाँ पर उदाहरण दे रखा है और यह उदाहरण भी कई बार पूछा जाता है परीक्षाओं में। संदेशा पिन साहिबा पाछो फिरिय न देह, पंछी घाल्या पिंजरे छूटण रो संदेह। यह खुमान रासों की पंक्तियां हैं। तो इन पंक्तियों को लिखने वाले कौन हैं? अक्सर हमें याद रहता है दलपति विजय। कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि इन पंक्तियों को लिखने वाले दलपति विजय की कृति कौन सी है? तो प्रश्न घुमा के भी पूछा जा सकता है, या फिर इन पंक्तियों की रचना कौन सी शताब्दी की मानी जाती है, ऐसा प्रश्न भी पूछा जा सकता है। और पूछा यह भी जा सकता है कि इस कृति में किसने किसको परास्त किया, यानी कि खुमान ने खलीफा को परास्त किया, या फिर कहें कि इनका, इस कृति में किसका वर्णन है, किसके युद्ध का वर्णन है। तो खुमान और खलीफा के युद्ध का वर्णन है, बगदाद के धर्मगुरु या कहें कि बगदाद के खलीफा का के युद्ध का वर्णन है। वीर और श्रृंगार दोनों रस है इसके अंदर। डिंगल भाषाएं ध्यान रखनी है। यह था खुमान रासो के बारे में। अगली कृति है हमीर रासो। चूंकि हमीर रासो एक कृति के रूप में प्राप्त नहीं हुई है। कवि सारंगधर कृत हमीर रासो रणथंबोर के राव हमीर देव के शौर्य की गाथा है। तो इस कृति के रचयिता है कवि सारंगधर। हमीर रासो कृति में रणथंबोर के राव हमीर के शौर्य की गाथा है। रणथंबोर के राव है और उनका नाम है हमीर देव। इनके शौर्य की गाथा हमीर रासो में सारंगधर ने वर्णित की है। इसका समय तेरहवीं शताब्दी बताया गया है। निश्चित समय नहीं बताया, लेकिन शताब्दी बता रखी है तेरहवीं। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा 1301 में रणथंबोर पर किए गए आक्रमण का वृतांत बताया गया है। 1301 में जो आक्रमण किया गया था रणथंबोर पर अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, उसका वर्णन है इस कृति में। प्राकृत पेंगलम में इसके कुछ छंद मिलते हैं, इसकी कृति उपलब्ध नहीं है, यानी कि मूल पुस्तक उपलब्ध नहीं है। तो फिर क्या उपलब्ध है? इनके कुछ छंद जिनकी संख्या आठ है वो मिलते हैं कौन सी कृति में? प्राकृत पेंगलम में। तो इस कृति को जब पढ़ा तो मालूम चला कि ये जो आठ छंद है वो हमीर रासो के हैं। तो उस आधार पर हमीर रासो को एक कृति माना गया है और सारंगधर को उसका रचयिता माना गया है। साथ ही इसमें जो वर्णन किया गया है उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। तो ये कृति उपलब्ध नहीं है। अगली कृति है बीसल देव रासो। इस कृति के रचयिता कवि नरपति नाल है। इसकी रचना कुछ विद्वानों ने विक्रम संवत बारह सौ बहत्तर यानी कि बारह सौ पंद्रह ईस्वी मानी है, जिसका प्रमाण कृति में दिया है। उस पुस्तक के अंदर जो लिखा गया है उसके आधार पर ये यहाँ पर जो विक्रम संवत है वो दिया गया है। इसके लिए एक और जानकारी है कि बीसल देव रासो को शुक्ल जी ने वीर गीत कहा है। अब जो पंक्ति यहाँ पर दे रखी है इन्होंने पुस्तक में, बारह सौ बहोतराह मंझारी जेठ बदी नवमी बुधिवारी नाल रसायन आरंभई शारदा तूठी ब्रह्म कुमारी। तो इसमें जो वर्णन दिया गया है बारह सौ बहत्तरह, इसका कई विद्वानों ने बारह सौ बहत्तर विक्रम संवत माना है और कई विद्वानों ने, या कहें कि अधिकतर अधिकतर विद्वानों ने इसका समय बारह सौ बारह माना है, यानी कि बारह सौ बहोतरह इसको बारह सौ बारह विक्रमी कहा है। तो यह मतभेद है और यदि बारह सौ बारह विक्रमी जिसे अधिकतर विद्वान मानते हैं वह माने तो उसका जो ईस्वी सन है वो ग्यारह सौ पचपन ईस्वी बैठता है। तो थोड़ा विवाद है, ये विवाद हमें पता होना चाहिए और लगभग अधिकांश जो है विद्वान वो यही मानते हैं कि विक्रमी बारह सौ बारह या फिर ग्यारह सौ पचपन ईस्वी। हमें इन विक्रमी संवत जितने भी होते हैं पुस्तक में उनको ईस्वी सन में एक बार बदल करके और अध्ययन करना चाहिए, जिससे कि हमें कोई दुविधा नहीं हो कि कई बार पूछा जाए इस जो विक्रम संवत है, विक्रम संवत के स्थान पर यदि ईस्वी सन दे दिया जाए तो फिर हमें कोई दुविधा नहीं हो। तो इसके लिए हमें तैयार रहना है। इसके बारे में कुछ और जानकारी दे रखी है, उस वह भी पढ़ते हैं।
एक बात और भी है यहाँ पर, शुक्ल जी ने इसे वीर गीत कहा है, यह हम बात पहले पढ़ चुके हैं। बीसलदेव रासो को साथ में ही परमाल रासो को भी इन्होंने वीर गीत कहा है। लेकिन अधिकतर विद्वान विक्रम संवत 1212 में इसके रचना काल स्वीकारते हैं। इसमें अजमेर के चौहान वंशीय राजा बीसल देव के विवाह, यानी कि अजमेर के बीसल देव का विवाह मालवा के राजा भोज परमार की पुत्री राजमती से हुआ है, किंतु राजमती और बीसल देव में आपसी संवाद के कारण बीसल देव राजमती को छोड़कर उड़ीसा चला गया। वह बारह वर्ष तक वहीं रहा। इस कृति में राजमती की विरह गाथा है। रानी राजमती नारी गरिमा से युक्त एक संस्कारित स्त्री है और बीसलदेव सामंती जीवन का अभिमानी राजा। इस काव्य की भावभूमि निश्चल प्रेम एवं नारी स्वाभिमान की भावना से ओतप्रोत है। इसे विस्तार से समझते हैं। इसकी जो विषय वस्तु है वह बीसलदेव जो कि अजमेर के चौहान शासक है, उनके विवाह पर आधारित है और उनका विवाह मा, मालवा के राजा भोज परमार की पुत्री जिसका नाम था राजमती से हुआ। विवाह होने के पश्चात में दोनों में आपसी संवाद के कारण विवाद हो जाता है और फिर वे राजमती को छोड़ करके उड़ीसा चले जाते हैं और बारह वर्ष वहीं रहते हैं। इस कृति में इस दौरान जो राजमती की विरह गाथा है उसका वर्णन किया गया है बीसलदेव रासो में। और यहाँ पर बताया गया है कि बीसलदेव रासो है वह उसका जो नायक है बीसलदेव वह सामंती जीवन का अभिमानी राजा था, जबकि नायिका राजमती है वह एक गरिमा से युक्त संस्कारित स्त्री है। और इसका जो मूल भाव है वह निश्चल प्रेम एवं नारी स्वाभिमान की भावना है। अब हम पढ़ते हैं परमाल रासो को। परमाल रासो को वीर गीत कहा है शुक्ल जी ने, यह बात हमने पहले भी जान ली है। लिखने वाले हैं कवि जगनिक। कालिंजर जिसे चंदेल राज्य के अंतर्गत हैं के राजा परमर्दी देव, कालिंजर के राजा परमर्दी देव का राज्याश्रयी था कवि था यह जगनिक, यानी कि उनके दरबार में रहता था जगनिक परमार्दी देव के आश्रय में रहता था। इसी के यहाँ बनाफर शाखा के, बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रश्न बन रहा है, बनाफर शाखा के दो क्षत्रिय वीर आल्हा और उदल रहते थे। प्रश्न कई बार पूछा गया है कि आल्हा और उदल किस शाखा से संबंध था उनका, तो उनकी शाखा है वह बनाफर शाखा है। इन दोनों वीरों की युद्ध में वीर गति को प्राप्त होने पर जगनिक कवि ने अद्भुत शौर्य गाथा को काव्य में लिखा। इसे आल्हाखंड के नाम से भी जानते हैं। इसकी रचना तेरहवीं शताब्दी की मानी जाती है, किंतु इसकी प्रामाणिकता संदिग्ध है, क्योंकि इस यह जो रचना है वह जनता में प्रचलित है गीतों के रूप में, इसलिए इनको वीर गीत के कहा है शुक्ल जी ने। इसकी विषय वस्तु और विशेष तौर से जो इसके नायक हैं आल्हा और उदल, उनकी बनाफर शाखा है, उससे संबंधित प्रश्न आता है और लेखक और ये जो आश्रयदाता है इससे भी संबंधित प्रश्न आता है। अगली रचना है रासो काव्य में विजयपाल रासो। विजयपाल रासो को मिश्र बंधुओं ने संवत तेरह सौ पचपन यानी कि बारह सौ अट्ठानवे ईस्वी का ग्रंथ माना है, जिसकी रचना कवि नलसिंह ने की है। इसमें राजा विजयपाल की विजय यात्राओं का वर्णन है। रचनाकार नलसिंह और राजा विजयपाल की विजय यात्राओं का वर्णन है। ये इसकी वर्ण्य विषय वस्तु है। कुछ विद्वान इसे सोलहवीं शताब्दी की रचना मानते हैं। इसमें बयालीस छंद मिलते हैं। छंदों की संख्या कई बार पूछी जाती है और विजयपाल रासो में बयालीस छंद मिलते हैं, किंतु यह कृति अपूर्ण है। तो यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रासो ग्रंथ कौन सा रासो ग्रंथ है अपूर्ण है, तो विजयपाल रासो उसका उत्तर है। अगली कृति है जो बहु चर्चित है और उससे संबंधित अक्सर प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और वह है Prithviraj raso. वीर गाथा काल की सुप्रसिद्ध रचना और चंद बरदाई कृत Prithviraj raso एक विवादास्पद कृति है। यह अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है। Prithviraj raso के चार संस्करण मिलते हैं। कितने संस्करण मिलते हैं? चार। इससे यह पता लगाना कठिन है कि इसमें प्रामाणिक कौन सा है। Prithviraj raso की प्रामाणिकता पर दो पक्ष हैं। एक पक्ष उसे पूर्णतया अप्रामाणिक मानता है, यानी कि अप्रामाणिक मानने वाले लोग भी हैं, जिसके समर्थक हैं। अप्रामाणिक मानने वाले जो लोग हैं या उसके समर्थक हैं, अप्रामाणिक मानने वाले हैं, वो हैं श्यामलदास, कविराज श्यामलदास, गौरीशंकर हीराचंद ओझा, मुंशी देवी प्रसाद, डॉक्टर बूलर और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। स्वयं शुक्ल जी जो कि रासो ग्रंथ में इसे प्रमुखता भी देते हैं, किंतु आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसे वीर गाथा काल की रचना मानते हुए इसके महत्व को नकार नहीं सके।
इन्होंने तो चंद बरदाई को हिंदी का पहला महाकवि माना है। शुक्ल जी ने चंद बरदाई को हिंदी का पहला महाकवि और prithviraj raso को हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना है। दूसरा पक्ष वह है जो इसे प्रामाणिक मानता है। ये तो थे बात थी अप्रामाणिक मानते हैं जो इस कृति को। अब है जो prithviraj raso को प्रामाणिक मानते हैं, वो समर्थक हैं बाबू श्याम सुंदर दास, पंडित मोहनलाल विष्णुलाल पंड्या, मथुरा प्रसाद दीक्षित, मिश्र बंधु और कर्नल टॉड। ये सभी मानते हैं कि prithviraj raso प्रामाणिक रचना है। और तीसरा पक्ष है जो prithviraj raso को अर्ध प्रामाणिक मानता है, यानी कि इसका कुछ हिस्सा प्रामाणिक है और कुछ हिस्सा प्रामाणिक नहीं है। इस संबंध में आधुनिकतम एवं ठोस मत आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। ये इसे अर्ध प्रामाणिक मानते हैं। तो ये अर्ध प्रामाणिक मानने वाले हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। द्विवेदी का मत है कि रासो की संवाद शैली, आपसी जो बातचीत है, अन्य रासो ग्रंथों यथा संदेश रासक से मिलती है। रासो में बारहवीं शताब्दी की भाषागत प्रवृत्तियां मिलती हैं। यह शुद्ध ऐसा ऐतिहासिक न होकर काव्य ग्रंथ है, तो इसे काव्य ग्रंथ मानते हैं, शुद्ध ऐतिहासिक नहीं मानते हैं। रासो में वे सर्ग प्रामाणिक है, तो इसके बारे में जो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और इम्पोर्टेंट है, परीक्षाओं में बहुत बार पूछा गया है। रासो में वे सर्ग प्रामाणिक है जिनका प्रारंभ shuk-shuki-samvad से होता है। तो shuk-shuki-samvad का जो संवाद है वह prithviraj raso में हमें मिलता है, ऐसा मानने वाले हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। ये प्रामाणिक अंश बाद में जोड़े गए हैं। चंद बरदाई ऐसे सहज प्रफुल्ल कवि के रूप में दृष्टिगत होते हैं जो विषम परिस्थितियों में भी जीवन रस सींचते हैं। अतः द्विवेदी ने लिखा है कि prithviraj raso एकदम अप्रामाणिक पुस्तक नहीं है। तो अर्ध प्रामाणिक मानने वाले हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसकी कुछ प्रामाणिकता प्राप्त होती है, जैसे आरंभिक अंश, इच्छिनी विवाह, शशिव्रत का गंधर्व विवाह, संयोगिता का जन्म, ये सारे जो अंश है इस पुस्तक में जो वर्णित है वो प्रामाणिक माने जाते हैं, प्रामाणिक अंश हैं। इस प्रकार prithviraj raso की कथा ऐतिहासिक है, कथा कहानी जो है वो भी ऐतिहासिक है। चंद बरदाई चौहान वंशीय राजा पृथ्वीराज चौहान के प्रिय सखा भी थे और उनके ही दरबारी कवि थे।
जब शहाबुद्दीन गौरी ने पृथ्वीराज को बंदी बनाकर गजनी ले गया, तब पृथ्वीराज चौहान को बचाने के लिए चंद बरदाई स्वयं ही साथ गए और शब्द भेदी बाण चलाने में कुशल कौन थे? पृथ्वीराज चौहान का कौशल गजनी में दिखाया। इस शब्द वेदी बाण के पश्चात दोनों मित्रों ने वहीं प्राण त्याग दिए, यानी कि एक दूसरे को मार दिया। इसमें पृथ्वीराज की वीरता, शौर्य एवं पराक्रम का सुंदर चित्रण है। इस कारण यह महा महाकाव्य की श्रेणी में आता है, तो इसे महाकाव्य कहा जाता है। कहते हैं कि चंद पृथ्वीराज के साथ जाते समय अपने इस ग्रंथ को पुत्र जलहण को के हाथ में सौंप गए थे और इस संदर्भ संदर्भ में जो पंक्ति प्रसिद्ध है वह है, जल पुस्तक जलहण हथ दे चली गजन नृप काज, यानी कि अपने पुत्र जलहण को चंद बरदाई पुस्तक दे करके और राजा पृथ्वीराज के कार्य हेतु उनके साथ गए। तो यह विषय वस्तु थी Prithviraj raso की। तो आपने बड़े धैर्य से रासो काव्य के बारे में इस वीडियो में सुना, इसके लिए आपका बहुत आभार। आपसे एक आग्रह है कि आपको वीडियो कैसा लगा यह आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने मित्रों के साथ इसे साझा ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।